जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अपनी लाइफ में स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छा कर रहे होंगे। माता रानी, बालाजी महाराज, महादेव आप सभी को सुरक्षित रखे। जो भी आप सभी पे नेगेटिविटी थ्रो कर रहे हैं, माता रानी से मैं उनके लिए यही प्रार्थना कर सकती हूँ कि उनको सद्बुद्धि आए और वो ऐसा काम ना करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर किया करिए अगर आपसे वीडियो रेजोनेट करा करे, क्योंकि ग्रेटिट्यूड ज़रूर दिया करिए, ज़रूर दिया करिए, वीडियो को क्लेम हो जाता है। माता रानी की डेक से आज हम देखते हैं, मुझे कुछ divine guidance आज आ रहा है। मैं आपको माता रानी की डेक से चलिए देख लेती हूँ पहले कि क्या माता रानी संकेत दे रही हैं मुझे। आप मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए कुछ बहुत कुछ संकेत आ रहे हैं, तो पहले हम डेक से ही देख लेते हैं डायरेक्ट कि क्या संकेत आ रहे हैं। जय माँ काली, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर शिव जी का आ रहा है, हनुमान जी की भी प्रोटेक्शन आ रही है। ओके, चलिए देखते हैं। इसमें जो कार्ड एक आ रहा है माँ भुवनेश्वरी देवी का, जो आपको कह रही है कि आपको अपने जीवन में, आप में से कई लोगों को अब आपके जीवन में अपनी प्रॉस्पेरिटी और अपना मटेरियलिज्म जो आपके जीवन में है, चाहे प्रॉपर्टी हो, चाहे पैसा हो, चाहे आपकी इंटरनल ब्यूटी हो, चाहे एक्सटर्नल ब्यूटी हो, उस पे कोई अटैक होने जा रहा है और उसी को बचाव की ब्लेसिंग आपको आ रही है। ये जो ब्लेसिंग लिखी है ये आपको आएगी। कब आएगी, क्यों आएगी, ये वाले कार्ड्स हम बाद में पढ़ेंगे। पहले मुझे जो मेन कार्ड दिख रहा है वो ये वाला कार्ड दिख रहा है और हम माता रानी से इसकी divine guidance ले लेते हैं कि क्या माँ एक्चुअली में डाउनलोड्स दे रही है, क्या बोलना चाह रही हैं। जय माँ काली, ओम नमः शिवाय। क्या आप मेरे सब्सक्राइबर, मेरे व्यूअर्स को माता रानी गाइडेंस दे रही हैं? क्या किस चीज़ का उन पर अटैक्स होने वाला है, किस चीज़ से उनको बेहद सावधान रहने की ज़रूरत आ रही है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, जय माँ काली, जय माँ काली। ओके, देखिए आपके ये जो आपको एक कार्ड आया है ये एकदम दर्शा रहा है कि कोई इंसान आपके जीवन में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फैलाने की कोशिश कर रहा है और उसकी मंशा क्या है? उसकी मंशा है आपका सुख चैन नींद छीन लेना। आपकी प्रोग्रेस उससे देखी नहीं जा रही है। और वो इंसान ऐसा है जो कि आपके इर्द गिर्द ही है, आपके आस ही पास है, और रात को मीन्स उसका जो कहने का मतलब ये आपको समझ लीजिए कि वो इंसान दिन में कुछ और है और रात में कुछ और। मेरा कहने का मतलब ये हो रहा है कि दिन में तो आपके सामने बहुत क्यूट, बहुत अच्छा रहेगा, कुछ कटु वचन बोल सकता है, लेकिन ऐसा आपको नहीं फील होगा कि ये मेरे लिए मतलब मुझे मारने तक की साजिश कर सकता है, मेरे पैरों तले ज़मीन खींचने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि जहाँ बर्तन है वहाँ खटकेंगे ही नॉर्मल नॉर्मल लाइफ में। लेकिन ये इंसान ऐसा है जो कि आपके साथ दिन भर रह रहा है, आपके साथ में है। साथ में रहने का मतलब है कि आपके घर में भी रह सकता है, आपके रिलेशनशिप में थोड़ी मतलब घर अलग-अलग हो सकते हैं, बट आप टच में हो या आपका किसी ना किसी तरह उससे जुड़ाव है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। और ये इंसान आपके पैरों तले ज़मीन खींच लेना चाहता है और रात की उसकी एनर्जी ऐसी रहती है जो आपको हमेशा वॉच करना, आपकी क्रियाओं को देखना, आप क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, आपकी उन्नति से जलना, रातों को आपके खिलाफ षड्यंत्र करना, आपके खिलाफ प्लानिंग्स करना और इस कारण से खुद की नींदें भी बर्बाद कर लेना, रात भर ऐसे खंजर लेके सोना। ये जो लेडी दिख रही है ना खंजर लिए हुई, इसके चारों तरफ खून दिख रहा है, सो रही है तो भी इसके जहन में जेलसी, परेशानी, दूसरे के सुख से जलन, क्योंकि अपने आप को उजागर नहीं करना चाहती है। ये जो रियल में है, ये अपने आप को उजागर नहीं, अपनी चीज़ों मतलब जो ये रियल में है वो ये नहीं चाहती कि आपके सामने या दुनिया के सामने इसकी रियलिटी आए। तो ना ये इधर की हो पा रही है ना उधर की हो पा रही है। दिन में आपको बर्दाश्त करना पड़ जा रहा है इसको, लेकिन रात में जब ये अकेले होती है तो ये बहुत परेशान होती है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत में आती है। मैनिफेस्ट करती है कि क्यों आप इतने खुश हो, क्यों आप ऐसे हो, क्यों आपके साथ ऐसा हुआ, क्यों आपको प्रेगनेंसी सपोज़ आ गई, या आपके पास बच्चे हैं तो क्यों हैं, आपका पार्टनर अगर आपको मानते हैं तो क्यों मानते हैं। ये कोई भी एनर्जी हो सकती है, मैं male female general collective timeless gender free reading है। और ये एनर्जी बहुत ही खतरनाक इरादों वाली लेडी है या एनर्जी है। लेकिन ऐसे लोगों पर मुझे हंसी इसलिए आती है क्योंकि ये अपनी नींदें खराब कर रहे हैं, अपने आप को कितना परेशान कर रहे हैं, आपको सिर्फ देख देख कर आपकी खुशियाँ, यही चीज़ें ये अपनी उन्नति में, अपने डेवलपमेंट में, अपने divine guidance में, अपनी स्पिरिचुअलिटी में टाइम लगाएं तो शायद इनका जो पाप है वो कम हो जाए। जितनी नेगेटिविटी ये आप पे थ्रो कर रहे हैं, इनके पाप के घड़े में वो डाली जा रही है, डाली जा रही है, डाली जा रही है। ये बात इनको आज समझ में नहीं आ रही, या किसी को भी जो दूसरों को नेगेटिविटी थ्रो करता है उस समय समझ में नहीं आता। लालच, सत्ता की लालच, बहुत सारी ऐसी चीज़ें, दूसरे से जलन कि ये चीज़ें मुझे मिल जाए, दूसरे की चीज़ों पे नज़र, जो ईश्वर ने तुमको दिया है तुम्हें उस पर खुश रहना चाहिए। उसको भी देखो जो जिसके पास शायद तुमसे भी कम हो, लेकिन आप उसको नहीं देखेंगे, आप उसको देख देख के जल रहे हैं। वो उसके कर्मास हैं कि गॉड ने उसको वो चीज़ें दी, लेकिन आपसे सहा नहीं जा रहा, आपके दिल में गड़ रहा है, आंखों में चुभ रहा है। आपका वो अपना ही है, अपना भाई हो सकता है, अपनी बहन हो सकती है, अपनी भाई भौजाई हो सकती है, आप कोई भी अपना अपना ही, अपनी बहू हो सकती है, अपना मतलब कोई भी रिलेशनशिप, फ्रेंड हो सकती है। ऊपर तो आप बहुत है, वो कहीं ट्रैवल पे जा रही है, कहीं कोई प्रोग्राम बना रही है, तो आप मन में दिखाओगे बहुत अच्छा है, लेकिन मन ही मन ऊपर ऊपर उसको दिखाओगे, लेकिन मन ही मन जल मरोगे, मैनिफेस्ट करोगे कि इसकी यात्रा खराब हो जाए, ये ना जा पाए। ये मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रही हूँ कि इस तरह के लोग ऐसे होते हैं।
आपको शुभकामनाएं देंगे, आपकी हर पार्टी में, हर चीज़ में शामिल भी होंगे, लेकिन आप ही का गड्ढा खो देंगे। आपको बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी ये देते हैं इस तरह के इंसान, और ये आपके इर्द गिर्द के ही इंसान हैं। और आप में से कई लोग इसके ट्रैप में, इन लोगों के ट्रैप में आ भी गए हो। इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी इन्होंने आपको थ्रो की है कि आपको वो देखिए कैसे भाला घुसा है, एक कीड़ा है उसके ऊपर ये लेडी बैठी है, इस पीछे पूरा अंधकार है। ये डेक मुझे इसीलिए पसंद है क्योंकि इसमें बहुत कुछ ये कह देता है। रियल सिचुएशंस आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ रखने के लिए कहा जा रहा है इन लोगों से पार पाने के लिए, क्योंकि जो माँ आपको ब्लेसिंग दे रही है वो क्या दे रही है कि आपके को ब्लेसिंग आ रही है, आपको अपनी ब्यूटी और मटीरियल चीज़ों को बचा के रखना है। हो सकता है कि आपको स्किन प्रॉब्लम्स हो जाए, आपको इचिंग हो, आपकी खूबसूरती से बहुत सारे लोगों से ये जलती हो। ज़रूरी नहीं है रंग ही गोरा हो, लेकिन जो इंसान दिल का साफ होता है उसकी इंटरनल ब्यूटी उसके चेहरे पे दिखाई देती है। और इसमें कम हो जेलसी, औरत ही औरत की दुश्मन होती है, एक कहावत है। हर तरीके के स्पेल्स ये यूज़ कर रही है आपके खिलाफ कि आपको ये जो प्रॉब्लम्स मैंने बताई हैं ये हो जाए, स्किन प्रॉब्लम हो जाए, आपको किसी तरीके की कोई बीमारी हो जाए स्किन वाली, आपके पार्टनर आपसे जुदा हो जाए, लड़ाई झगड़ा हो, आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो जाए, आपको प्रेगनेंसी ना आए, आपके लाइफ में गुड न्यूज़ ना आए, घर बार अगर आप खरीदने की सोच रहे हो तो ना खरीद पाएँ। इस तरह के स्पेल्स ये इंसान आपके जीवन में, ये लेडी फीमेल एनर्जीज का ज़्यादा आता है, लेकिन मेल भी हो सकते हैं किसी किसी केस में, क्योंकि इन सब चीज़ों में फीमेल ज़्यादा इन्वॉल्व रहती हैं। अगर जॉब नहीं करती हैं तो उनके पास सिर्फ एक ही काम है, दूसरों से जलना। बहुत, मैं सब लेडीज़ को नहीं कह रही हूँ, मैं खुद भी फीमेल हूँ, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ऐसा कुछ भी मत कहिएगा। मैं उन लोगों को कह रही हूँ जो ऐसा करती हैं, सब नहीं होती। वो तो जो इन लोगों को झेल रहा है, जिसके, जिस, जो इस तरह की कंडीशंस में फंसा है, उसके काम नहीं बन रहे हैं, खुशियाँ चली गईं, लाइफ स्टक होके रह गई है, ट्रिप का प्रोग्राम बना, एकदम से लड़ाई हो गई, रुक गया, मियाँ बीवी में रात दिन झगड़े ही हो रहे हैं किसी तीसरे पर्सन की वजह से। तो वो तीसरा पर्सन कौन है? कुछ ना कुछ तो कोई कर रहा है ना, वो यही है, ये, ये इंसान जो आपके साथ ऐसा कर रहा है।
माँ दुर्गा का रूप आपको रखना है। अगर आप माँ दुर्गा का रूप रखोगे तो इन सब लोगों से आप, आपकी जो इंट्यूशंस है आपको इनका असली चेहरा दिखा देगी। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं मैं कैसे पहचानूं, मैं कैसे पहचानूं। आप अपने दिल से पूछिए, आपको दिल से नेगेटिव वाइब्स आएंगी, आपको नकारात्मकता उस इंसान से मिलेगी, उस इंसान की वजह से आपके आंसू बहेंगे। कितना भी आप अपने आप को समझा लो, अगर एक बार दो बार चलो हो गया किसी से, लेकिन जब भी वो इंसान आपके पास आएगा आपको नकारात्मकता घेरेगी, आप, आपको मन नहीं करेगा उससे बात करने का। लाख वो आपसे प्यार से बात करे, अच्छे से बात करे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आपको आपकी डिवाइन पावर उससे अलग करती है। अब ये आपके ऊपर है कि आप उसको ध्यान दो कि ना दो, तभी आप उसको पहचान नहीं पाते। जो पहचान लेते हैं वो सेफ हो जाते हैं, जो नहीं पहचान पाते उनको यही गाइडेंस आ रहा है कि ऐसे शख्सों को आप पहचानिए। इस तरह से अपनी आंखों में पट्टी बांध करके रहने से कुछ नहीं होगा। किसी के प्यार की पट्टी अपनी आंखों में मत बांधिए, वो सिर्फ आपको छलावा बहकावा दिया जा रहा है। एक्चुअली में आपको सिर्फ धोखा दिया जा रहा है, बहुत भयानक धोखा, और अपनी जीत का इंतज़ार किया जा रहा है इस तरह से कि कब आपको जिस एनर्जी में वो इंसान देखना चाहता है आप आ जाओ, और वो इस तरह से बांसुरी या जीत का जश्न मनाए। तो आपको माँ दुर्गा का, काली का रूप रखना है और ऐसे लोगों से बेहद बच के रहना है। आपको प्रोटेक्शन मिला हुआ है, डिवाइन ब्लेसिंग बहुत ज़्यादा मिली हुई है। कई लोगों को मुझे आ रहा है कि वो मौत के मुंह से अभी हाल में निकले हैं। ये सब क्या है जो आप पे ब्लैक मैजिक और स्पेल्स हुए हैं उसके बावजूद आप निकले हैं। आपको प्रोटेक्शन रखना है। सावन का महीना आ रहा है, शिव जी की आराधना आपको लगातार करनी है। सोमवार सोमवार तो सावन के आपको करना ही करना है। आप में से कई लोगों को जो बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी झेल रहे हैं, रुद्राभिषेक करवा सकें तो बहुत ही अच्छी बात है। अदरवाइज़ आप अगर अपने घर में शिवलिंग रखे हैं तो उन्हीं को आप जल चढ़ा दीजिए, अभिषेक कर दीजिए। जो भी सावन में शिवलिंग की पूजा की विधि है वो करिए। आपको प्रोटेक्शन मिलना है, मिलना चाहिए भी। बजरंग बाण का पाठ करिए, आपको हनुमान जी का गाइडेंस आ रहा है। दूसरों के इशारों पे नाचने वाले मत बनिए।
जवाब देना सीखिए, डर अपने अंदर से निकाल दीजिए। गलत सहना और गलत करना दोनों ही गलत होता है, दोनों ही पाप होता है। माँ काली ने तलवार क्यों उठाई थी? राक्षसों का वध करने के लिए। तो आपको अपने जीवन में अगर प्रॉस्पेरिटी लानी है, अपने जीवन से नेगेटिविटी लानी है, हटानी है, तो आपको अपना रक्षक खुद बनना पड़ेगा। आपको यही डिवाइन की गाइडेंस आ रही है कि खुद का रक्षक आप खुद बनिए। माँ तारा का आपको पूरी तरीके से आशीर्वाद मिल रहा है और पहले से ही आपको आगाह किया जा रहा है कि जो भी तंत्र विद्याएं आप पे हो रही हैं, कोई आपका बहुत ही खास, बहुत ही मीठा बोलने वाला कर रहा है, उससे आपको बेहद सावधान रहना है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। पर्सनल रीडिंग का नंबर आपको मेरे व्हाट्सएप के व्हाट्सएप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पेड रीडिंग्स होती हैं, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जय माँ काली, हर हर महादेव।